दोस्तो किसी भी काम की जब हम शुरुबात करते हैं और उसकी अगर अच्छे से opening हो जाए, उसकी सुरुबात अच्छी हो जाए तो उस काम के success होने के जो संभा होना है वो काफी बढ़ जाती उसी तरह हम खेती के अंदर किसी भी फसल को लगाते हैं अगर वो फसल अपनी फस्ट स्टेज के अंदर अच्छे से परफॉर्म करें उसकी जो वेजिटेटिव ग्रोथ है वो अच्छे से हो तो उस फसल का उत्पादने वह बहुत शांदार हमें मिलता है अपन देख रहे होतने हैं जिन फसलों का अंदर सुरुआती चरण महीं बीम उस शांदार तरीके से ले सका मैं आप लोगों को बतायता हूं कि प्याज फसल के अंदर सतर परसेंट जो काम हमने पिसले साल अपनी फसल का अंदर किये था अगर उसको अपन इस साल भी अपलाई करेंगे तो चल जाएगा लेकिन तीस परसेंट स्ट्रेटिजी आपन को च कल के आएगा तो दोस्तों आज हम बात करेंगे रभी सीजन के अंदर जो अभी प्याज की चौपाई हुई है बहुत सी जगे अभी बुआ हो रही है तो अभी जो अगले 35-40 दिन आने वाले उसके अंदर अपनी प्याज की फसल को किस तरह से बढ़िया उसके अंदर वेज करने चाहिए और अब की बार जो एटमोस्फियर का अंदर जितना कुछ यूमिडिटी लेवल है या अब की बार जितनी बारिश हो रही है या फिर जितनी ओस आ रही है इन से जो बुरे इफेक्ट पढ़ेंगा हमारी फसल पर उससे अपनी फसल को किस तरह से बचा पाएं तो नमस्कार दोस्तों में दर पर यादव स्वागत करता हूं आपका अपनी यूट्यूब चैनल देश की जाना हमारी किशान चैनल पर जितने भी किसान भाई हमारी चैनल पर पहले दफ़ा हैं या जिन किसान भाई उने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं कि हित्तों का अंदर की होगी तो आप निश्चिंत हो जाएए आपकी फसले बहुत जबर्दस उत्पादन देने वाली इस साल तो अब बात करते हैं दोस्तों अपन को अब इससे आगे अपनी फसल का अंदर क्या कुछ करना है तो अधिक तर जगए पर जो प्याज की फसले व स्मचार कों से फिटर्लाइजर यूज और जिससे कि हमारी फसल संदार रो बढ़िया हो फिडूर मारी फसल ना हो पाए और दोस्तों मेरे पास एक मेरे सब्सक्राइबर का फॉन आया था उसने मेरे को बताया सर हम कुछ कन्फ्यूज हैं हमें कहीं से जानकारी मिली है कि हम जब खर्पतवार नासी का प्रियोग करते हैं तो ओक्जी फ्लोरोफैन जो चोड़ी पत्ती के लिए आता है गोल आता अल्टो आता गोल की कई नामों से आता है तो क्या हम उसको पर 20 लीटर पंप के अंदर 20 डाल सकते हैं तो दोस्तों मैं आप लोगों को बतायता हूं कि खर्पतवार हैं तो आप ओक्जी फ्लोरोफैन 23.5 परसेंट जो गोल के नाम से आती है बाजारों में अल्टो के नाम से आती है और काफी और नाम से आती है उसकी आप पर पंप के हिसाब से अगर 20 लिटर का आपके पास पंप है तो उसके अंदर आप ज़्यादा अगर आपके समस्या ज जादा चल सकता है आपका फंजी साइड जो होता है फफंद ना सक उसके एक या दो ग्राम मातरा जादा चल सकती है लेकिन आप अगर हर भी साइड की एक या दो ML मातरा ज़्यादा अगर डाल देते हो तो निश्च तोर पर आपके जो FASAL है उसके अंदर बहुत ज्यादा नुक्सान होने वाला तो यह बात हुई दोस्तो चोड़ी पती को खरपत्वारैं अगर आप की फसल के पर आपकी फसल को पर जटका लगेगा फसल पीडी पड़ेगी अब बात करेंगे सक्री पती के हमारे देश के अंदर अधिकतर किसान क्या है कि वो चोड़ी पती के खर्पतवार को नियंतर्ण कर लेता है लेकिन सक्री पती पर वो लापर वही कर जाता है मैं आप लोगों को खर्पतवार चाहे चोड़ी पती हो ये सक्री पती हो दोनों आपकी फसल के लिए हानिकारक है तरगा सूपर के नाम से बाजारों में आता है एक विप सूपर के नाम से बाजार में आता है एक हाकमा के नाम से बाजार में आता है अगर इसके टेक्निकल की बात करूं तो इस के अंदर आप चोड़ी पति के खर्पतवार नासी डाल रहे हैं इन दोनों का आप इस प्रे कर दीजिए एक कमेंट हमारे पास दोस्तों और आया उसके अंदर लिखा हुआ करें तो मात्र खर्पतवार नासी का ही प्रियोग करें उसके अंदर आप ना कोई फंजी सैड यूज़ करें ना कोई एन पी के यूज़ करें हाँ यह जरूर हो सकता है जो मैं खुद करता हूं कि अगर आपके खर्पतवार थोड़े से बड़े हो गए और उनके अंदर हैं वह आपकी फसल के उपर बहुत ज्यादा हमला कर देंगे तो आप जब खर्पतवार नासी का प्रियोग कर रहे होते हैं उस वक्त आप इंसेक्टि सैड यूज़ कर सकते हो इनके साथ ही अब बात करते हैं दोस्तों जब हमारी फसल लग भग एक महीने की हो जाए तो उस वक्त हमारी फसल को फैटलाइजर के आउसकता पड़ती है उस वक्त हमारी फसल को पोसकतत्तों के आउसकता पड़ती है तो जो किसान भाई बेसल डोज के अंदर अच्छे से जिन लोगों ने पूरे खाद की मातरा दी हो उनकी फसले वो नीचे से बराबर मातरा में पोसकत तत्तू के पूरती कर रही होगी और उनके ग्रोफ है वो सांदर तरीकिस चल रही होगी लेकिन फिर भी जब 30 दिन के हमारी फसल हो जाती उसके बाद जिस तरह से हम मोबाइल को रिचार्ज करते हैं उसी तरह से हमें अपनी फसल को भी रिचार्ज करना पड़ता है तो एक मही बेसल डोज के अंदर डीएपी दिया होगा लेकिन आपको एक बार फिर दोबारा से डीएपी देना होगा क्योंकि डीएपी डालने से हमारी जड़े हैं जड़ों के विकास अच्छे से होगा और शुरुवाती चरण में जिन फसलों के अंदर जिन पोधों के अंदर नाइट्रोजन की अगर हमने बेसल डोज के अंदर नाइट्रोजन की कुछ मातरा दी है तो 30 दिन के बाद हम नाइट्रोजन लगभग 25 से 30 किलो परेकड़ के हिसाब से ले सकते हैं वैसे मैं आप लोगों को बतायता हूं कि जो किसान इस्टोक करते हैं प्याज को जैसे कि हर्वेस्टिंग करने के बाद आपने को दो चार पांच महीने के लिए उसको इस्टोक करना पड़ता है तो ऐसी स्थितिक अंदर आपने को नाइट्रोजन की खादों से थोड़ा बचना पड़ेगा चूंकि हमें वेजटेटिटिव ग्रोथ भी कराएं यह अपनी फसल की पूसका अ हमें पोधेय को नाइट्रोजन भी दे नी पड़ेगी तो हमें पर एकरकर के हिसाब से जब हमारी फसल इस दिफ्कोर 15 कि हिसाब से लगभग 30 किलोो नाइट्रोजन देना है इसका विकलक में आप लोगों को बताता हूं बहुत ौर यूरिया की जगे अगर आप लोगों को ammonium sulfate मिल जाता है तो आप 20 किलो ammonium sulfate लीजिए और 10 किलो nitrogen खाद मतलब urea लीजिए आप इनको मिलाईए अब बात करते हैं दोस्तों अभी फसलों को बहुत से micronutrients के आव सकता पड़ती और शुरुवाती चरण में अगर फसल के अंदर किसी 10 किलो तक कोई बड़िया company का micronutrients लीजिए बहुत ही जरूरी है यह अब बात करते हैं दोस्तों जड़ों से संबंधित जो बीमारियां होती है हमारे जमीन के नीचे चाहे वो fungus हो या फिर कोई insect हो जैसे कि टर्माइट की समस्य आ जाती यह white grub की समस्य आ जाती है तो अब भी उनको यह भी नहीं को रोखने यूं कर उस बहुत जरूरी होता कियोंकि आगे जर वह समस्य जह जाएगे तो उसके लिए हमें 8-11 से या फिर आप 5 कजी karmaCrePrεται क्लोराएड या फिर आप पांच किलो जो भी खाद हैं उनीक उपर आप सभी को उडेल देजिए ये सब उडेलने के बाद आप बात करते हैं दोस्तों अपने इंसेक्टिसाइड भी नीचे से दे दिया उपर से अपने फसलों को जितने भी हमारी फसलों का अंदर पोसक तत्वों के कमी हैं उनकी भी पूरती अब क जाद होने के कारण हमारी जमीन के अंदर फंगस है वो भी अपना काम करेगी और हमारी फसलों को पर वो अटेक निश्ची तोर पर करेगी तो इससे हमें निजात पाने के लिए या तो आप तीन किलो पर एकड़के हिसाब से सलफर ले लीजिए नब्वे परसेंट डबलू बेसल डोज का अंदर अगर लेते हैं या फिर खेत की जब गुड़ाई करते हैं उस वक्त अपन डालते हैं तो साइध जादा बहुतर काम करती है या फिर आप फंजी साइड के अंदर कार्बैन डिजम मैन को जेब जैसी की साफ पावडर या फिर कार्बैन डिजम पचास परशेंट द्धानु का कंपणी के भानु श्टीन आती या बहुत सी कंपणियों के आती या फिर आप रोको थाइफिनेड न्याइड मि ताइल यह भी ले सकते ओँ आप 500 ग्राम परिकड़के हिसाब से इन सब को अच्छे से मिलालो दोस्तों इन सब को अच्छे से मिलाने के बाद आप अपने खेतों के अंदर फैंक दीजिए फैंकने के बाद आप सीचाई कर दीजिए आपकी फसल है वो बिल्कुल खिल खिला उठेगी मैं गैरेंटी देता हूं आप लोगों को जब आप इन खादों को डालने के बाद सीचाई कर देते हो और उसके दो या तीन दिन बाद जब आप अपने खेतों के अंदर घुस सको उस टाइम पे आप एक इस्प्रे जरूर कर दीजी उसके अंदर आप इनसेक्टी सैड और फंजी सैड दोनों का मिलान कीजी बहुत अच्छे से तो मैं आप लोगों को टेक्निकल बताता हूं चूंकि इस टाइम पे जब ह बहुत सी कंपनियां बनाती जैसे के इस्टोप के नाम से आता है आप फंजी सैड के रूप में आप कार्में डिजम मैन को जैब ले सकते हो आप थाइफिनेट मिथाइल ले सकते हो या फिर मैं आप लोगों को एक और सांदर प्रोड़क्ट बताता हूं पी आई कंपनिय का जैएगा जैसे जैसे हमारे मोसम के अंदर गर्मी बनती जाएगी ठ्रिप्स का प्रकों बढ़ता चला जैएगा उसी का साथ साथ परपल ब्लोच की भी संभावना बनती चले जाएगा तो उसी हिसाब से अपन पिर उसका अंदर टेक्निकल भी बढ़ाते चलेंगे दोस्तो तो अगर अभी इस अवस्था के अंदर ही हमने highly technical अपनी फसलों के अंदर डाल दिये तो निश्ची तोर पर आगे जाके फिर वो फैल हो जाएंगे साथी दोस्तों एक बात मैं पीछे भूल गया जब आप खर्पतवार नासी का पुरियोग कर रहे होते हो उस वक्त आपकी जमीन के अंदर परियापत नमी होनी बहुत जरूरी है अगर आपकी फसल के अंदर नमी नहीं होगी तो जो आप हर्भी साइड यूज़ कर रहे हो अपनी खितों के अंदर उसका जो प्रभाव वो कम हो जाएगा जबकि आपकी फसल के उपर उसका जो दूस परियाप जादा बढ़ जाएगा तो कोशिश कीजिए आपनी फसल के अंदर जब आप सी चाही कर दो दो जा तीन चार दिन बाद जैसे आप खितों के अंदर जा सको को आपके खित के अंदर पर याप नमियों उस वक्त आप खड़ योश कर जाएगर उसको आराम से पार कर जाएगर सेकर्डी स्टेज में बहुत धूम धड़ाक है के साथ पर वेस्ट करेगी उससे आगर दोस्तों अपन को क्या कुछ करने सेकंड स्टेज के अंदर जब हमारी फासल पहुंच जाएगी तो उसके उपर बहुत जल्दा आप लोगों को वीडियो मिलने वाला धन्यवाद